हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका DataFlair डेटा स्ट्रक्चर के इस फ्री कोर्स में, जहां आज हम लोग बात करने वाले हैं practical implementation of linear search के बारे में। अभी मैंने आपको लीनियर सर्च का कॉन्सेप्ट बताया, बोर्ड पे हमने पूरी तरह से लीनियर सर्च को स्टेप बाय स्टेप समझा है, ठीक है। तो चलिए इसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन को भी देख लेते हैं कि किस तरीके से हम लीनियर सर्च का कोड लिखेंगे, ठीक। तो मैंने आपको पहले भी बोला है कि एडिटर आप अपनी चॉइस से कोई भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर टर्बो सी प्लस प्लस को यूज कर रहा हूँ, बट आप के लिए फ्री है, आप चाहें तो वी एस कोड यूज कर सकते हैं या कोई भी अनदर एडिटर यूज कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर हमने इसका नाम दिया लीनियर सर्च, ठीक है, या लीनियर के नाम से, ओके। और देखते हैं लीनियर सर्च का जो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन किस तरीके से होगा, क्योंकि थ्योरेटिकल तो कॉन्सेप्ट हमने बहुत अच्छे से समझा है। तो सबसे पहले हमने हेडर फाइल को इंक्लूड किया, then will go for hash include conio dot h, ठीक है। और अगर आप वी एस कोड में यूज कर रहे हैं तो there is no need to include this header file, okay. और यहां पर अभी हमने लिया अरे ऑफ 500, ठीक है, लिमिट के लिए एन ले लिया और जिस एलिमेंट को सर्च करना है एस हमने ले लिया, ठीक है। और एक मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर हमें फ्लैग वेरिएबल भी चाहिए। मैं आपको पहले भी कई बार बोल चुका हूं कि आप किसी भी प्रैक्टिकल लेक्चर के पहले इसके थ्योरी लेक्चर को कंपलसरी अटेंड करें, क्योंकि जब मैं प्रैक्टिकल चीजें लिख रहा हूं तो ये केवल हम प्रैक्टिकल कोड रन करके देख रहे हैं, बाकी पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो हम थ्योरी लेक्चर में बहुत अच्छे से समझते हैं, ठीक है। क्योंकि आप डायरेक्ट प्रैक्टिकल पे आएंगे तो चीजें थोड़ी सी कंफ्यूज करेंगी, कंफ्यूज करेंगी तो आपको लग रहा है समझ में नहीं आ रहा है, समझ में कैसे आएगा बेटा, क्योंकि इस पूरे कॉन्सेप्ट को मैं थ्योरी लेक्चर में अच्छे से समझाता हूं, उसके बाद हम प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन करते हैं, ठीक है। और ये लीनियर सर्च, बाइनरी सर्च, इसमें तो शॉर्टकट गुना है, क्योंकि ये तो ऐसे क्वेश्चंस हैं जो इंटरव्यू रूम के सबसे फेवरेट क्वेश्चंस होते हैं, difference between linear and binary search, ठीक है। तो अभी लीनियर सर्च की बात कर रहे हैं, स्टेप 2 पे हम बाइनरी सर्च की भी बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हमने यूजर से लिमिट एंटर कर ली, एंटर लिमिट, ठीक, उस लिमिट को हमने स्कैन कर लिया एन में, scan f percentage d comma m percent of n, तो ये आपको मिल गई लिमिट। अब जितने लिमिट आपके पास है उतने नंबर ऑफ एलिमेंट हमें एंटर करना है अरे में, तो हमने मैसेज दिया एंटर एलिमेंट इन अरे, ठीक है। और एक लूप लगाया for i equals to zero से लेके i less than n i plus plus, ठीक है। और यहां पर हमने लिख दिया scan f percentage d comma m percent array of i. तो ये तो आपके एलिमेंट स्कैन हो गए अरे में, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे वो एलिमेंट यूजर से लेना है जिसके हमें सर्च करना है। तो हमने मैसेज क्या दिया, enter element, enter element for search and then Scan f percentage d comma ampersand of S. तो एस में आपको वो एलिमेंट मिल गया जिसको आपको सर्च करना है। अरे आपके पास ऑलरेडी है, ठीक है। तो लीनियर सर्च का कॉन्सेप्ट हमने ये देखा था कि एक लूप हम लगाएँगे for i equals to zero से लेके आई लेस देन एन तक, आई प्लस प्लस, और वन बाय वन हमारे हर एलिमेंट को कंपेयर करेंगे, अरे ऑफ आई को कंपेयर करेंगे एस के साथ, ठीक है। यदि एलिमेंट मिल गया, मतलब अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो फ्लैग को वन करके लूप को ब्रेक कर देंगे। क्यों करेंगे? अरे अभी थ्योरी लेक्चर में समझा के आ रहा हूँ, बार बार बोलूँगा मैं आपको यही बात है ना, कि क्यों हमने एफ लिया, क्यों हमने ब्रेक किया, ये सब कुछ समझने के लिए एक स्टेप पीछे जाइए और थ्योरी लेक्चर को देख लीजिए, चीजें आसान लगेंगी, ठीक। तो ये हो गया आपका फॉर लूप कंप्लीट। और यहाँ पर हमने चेक लगा दिया कि यदि एफ की वैल्यू जीरो है, मान लो सॉरी वन है, तो हमने मैसेज दिया print f slash n searching success, ठीक है, सर्चिंग सक्सेस। और इसके एल्स में हमने मैसेज दे दिया सर्चिंग नॉट सक्सेस। तो जैसा कोड मैंने बोर्ड पे लिखा था सेम कोड हमने यहाँ पे प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के साथ देख लिया, ठीक, ताकि बोर्ड पे अगर कोई चीज कंफ्यूज कर रही है तो वो यहाँ क्लियर हो जाएगी। तो आप देखिए क्या किया हमने, अरे लिया, एंटर की लिमिट, लिमिट एंटर करने के बाद उतने नंबर ऑफ एलिमेंट हमने अरे में स्कैन किए, जिस एलिमेंट को सर्च करना है वो एस में स्कैन किया और ये सर्च का लॉजिक लगा दिया। लीनियर सर्च क्यों बोलते हैं? क्योंकि सीक्वेंशियल वाइज सर्चिंग कर रहे हैं, इसीलिए इस प्रोग्राम को लीनियर या सीक्वेंशियल सर्च भी कहा जाता है। तो हमने लिख दिया लीनियर और सीक्वेंशियल सर्च, ठीक है। तो ये सेव और रन करके देख लेते हैं। लिमिट हमने दी मान लो 10, एलिमेंट हमने दिए मान लो 12, 3, 45, 6, 78, 44, 23, 55, 90, 12, ठीक है। अब जिस एलिमेंट को सर्च करना है हमने कहा 44, तो उसने बता दिया सर्चिंग सक्सेस, ठीक। एक बार नॉट सक्सेस भी देख लेते हैं। एंटर द लिमिट, सपोज आपने दी 2, एलिमेंट दिया मैंने 56, उसने बोल दिया नॉट सक्सेस, ठीक है। So this is a simple concept how to search an element from an array using linear search. तो I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट हमने देखा, प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन हमने देखा कि किस तरीके से आपको सर्चिंग करना है यूजिंग लीनियर या सीक्वेंशियल सर्च। तो बड़ी आसान सी कॉन्सेप्ट है, ठीक है, लेकिन इंटरव्यू में अक्सर पूछे जाने वाला टॉपिक है। तो I hope video आपको पसंद आ रहे हैं, और यदि पसंद आ रहे हैं तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर करिए, क्योंकि हमेशा मैं एक बात बोलता हूं कि बॉस ज्ञान बांटने से बढ़ता है, ठीक है। और बने रहिए इस कोर्स में, मेहनत करते रहिए, रिजल्ट 110% मिलेगा। क्योंकि हमेशा मैं एक बात बोलता हूं, बेटा मेहनत ही तेरी पहचान है, बाकी तो एक नाम के हजारों इंसान हैं, आपकी मेहनत ही आपको आपके डेस्टिनेशन तक लेके जाएगी, ठीक है। तो बस बने रहिए, पढ़ते रहिए, समझते रहिए, और अगर कोई डाउट आ रहा है तो प्लीज पूछते रहिए, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.